नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel learning is earning by Prabhash पे। दोस्तों आप सभी जानते हैं कि यहाँ पे बैंकों की बात बहुत हो रही है। अगर पिछले गए आप दस दिन से कहेंगे तो मैं ज़्यादातर बात कर रहा हूँ बैंकों पे, बैंकों पे बात कर रहा हूँ, बैंकों पे, चूँकि बैंकों का सिनेरियो बिल्कुल क्लियर है। बैंकों की देखिएगा बैंक रिपोर्ट क्लियर है, बैंकों के आउटकम जो हैं वो बहुत क्लियर हैं, जो सर्टेन व्यू है वो बहुत क्लियर है। तो इसलिए बैंकों की बात होना ज़रूरी है। और बहुत सारे लोग कह रहे थे कि सर सारे बैंकों की तो बात हो रही है, लेकिन येस बैंक की बात क्यों नहीं हो रही है? तो मैं पहले बताऊंगा येस बैंक का क्वार्टर का प्रीव्यू अभी तक रिजल्ट नहीं आए हैं, कल रिजल्ट आएंगे। दूसरी बात मैं आपको बताऊंगा क्या चेंजेस हैं, किन चीज़ों पे आपको फोकस करना है, क्योंकि आप प्रॉफिटेबल ही हो गए। क्योंकि येस बैंक ने देखिएगा अभी रिसेंटली एक हाई बनाया था और जो इतने दिनों से बीस रुपये का लेवल नहीं टूटा था वो भी देखिएगा तोड़ दिया था। तो मोस्ट ऑफ द पीपल देखिएगा जिन्होंने कोलैप्स के बाद या फिर देखिएगा जब येस बैंक डिस्टर्ब हुआ था तब उसको बाय करा है, तो वो प्रॉफिटेबल ही होंगे। तो अगर आप देखेंगे कि यहाँ पे एनआईआई में बहुत ग्रोथ देखने को मिल सकती है डबल डिजिट में, जो ग्रोथ हो सकती है एनआईआई में, नेट इंटरेस्ट इनकम में माना जा रहा है कि जो ग्रोथ होगी वो डबल डिजिट में हो सकती है और जो मार्जिन रहेंगे वो स्टेबल रहेंगे। तो आप समझ सकते हैं कि अगर इस तरीके का ग्रोथ मॉडल होगा तो, तो बैंक के लिए बहुत ही अच्छी बात है, बैंक के लिए सिनेरियो बहुत ही अच्छा रहेगा। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे माना जा रहा है कि येस बैंक का देखिएगा ट्वेल्व परसेंट का राइज देखने को मिलेगा एडवांसेस यानी कि लोन्स में, और rupees one point nine seven lakh crore देखने को मिल सकता है। Sixteen percent increase in the deposit देखिएगा पूरी तरीके से आप देख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें कह रहे हैं कि बैक टू ट्रैक तो आ रहे हैं, लेकिन वो कंसिस्टेंसी, वो ओवर परफॉर्मेंस, वो देखिएगा एक स्टेबल व्यू वो कर पाते हैं कि नहीं कर पाते हैं, ये बहुत ही बड़ा क्वेश्चन मार्क है। तो अगर आप देखेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे कि private sector lender Yes Bank which will release earning on Saturday, Saturday यानी कि कल। तो यहाँ पे माना जा रहा है कि डबल डिजिट की ग्रोथ देखने को मिल सकती है इनकम में और the reflecting the momentum in overall business of the bank. तो आप देखेंगे यहाँ पे पूरी तरीके से आ, जो एक्सपेक्टेशन है वो काफ़ी हाई है येस बैंक को लेकर। अभी मैं बताऊंगा भी क्यों हाई है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए। और एसेट क्वालिटी में भी इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा और भी चीज़ों में इंप्रूवमेंट देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पे पैसा देखिएगा बनाया है इन्होंने, येस बैंक ने अपने आप को स्टेबल करने के लिए अपनी बैलेंस शीट को बिल्कुल क्लीन कर रहे हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दूसरी बड़ी बात बहुत ही इंपॉर्टेंट ये है कि हमने अभी जो क्रेडिट ग्रोथ में दिसंबर में आ, हाई बनाया था, उसका फ़ायदा सारे बैंकों को मिला है, चाहे वो पीएसयू बैंक है, आपने पीएसयू बैंक के भी कोई रिजल्ट ख़राब नहीं देखे, और चाहे वो प्राइवेट बैंक है, तो वो चीज़ का देखिएगा बेनिफिट कहीं ना कहीं देखने को मिलेगा। और अगर ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं तो इससे अच्छी बात येस बैंक के लिए नहीं हो सकती। और आप जान सकते हैं कि यहाँ पे क्रेडिट डिपॉजिट रेशियो में एक्सपेक्टेशन है कि ये डाउन हो सकता है, बट the thing is अभी ये रिजल्ट नहीं है, फाइनल रिजल्ट नहीं है, इनमें चेंजेस बहुत सारे होंगे, हो सकता है इससे बहुत बेटर रिजल्ट आए, हो सकता है ना भी आए, लेकिन यहाँ पे अच्छे रिजल्ट आना बहुत ही ज़रूरी है येस बैंक के लिए, क्योंकि येस बैंक जो बिल्कुल भी मोमेंटम नहीं दिखा रहा था उसने पैसा डबल किया है। यानी कि अगर आपने एफपीओ बाय किया था येस बैंक का, एफपीओ जो बारह रुपए के आसपास आया था, वो अगर आप देखेंगे तो वहां से अगर आपने होल्ड करा था येस बैंक को तो उसने पूरा पैसा डबल किया आपका। कितना किया है? पूरा पैसा डबल किया था। मार्केट ने उसे ट्वेंटी रुपीज़ के आसपास या उसके ऊपर की वैल्यू अगर दी है तो मार्केट उससे कुछ खास बात एक्सपेक्ट कर रहा होगा, क्योंकि तीन साल में ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ कि येस बैंक ने बीस बाईस पच्चीस रुपए का लेवल टच किया हो। दूसरी सेकेंड बात, कितना बड़ा क्रेडिट क्रिएशन चल रहा है, डिपॉजिट ग्रोथ हो रही है, सब कुछ हुआ दिसंबर में, तो आपके जो लास्ट रिजल्ट थे वो जो अच्छे नहीं रहे थे, तो इससे इम्प्रूव्ड रिजल्ट तो आप दे सकते हो। जैसे ये रिजल्ट थे, फिर ये रिजल्ट हुए, फिर ये आए, तो इससे देखिएगा इंप्रूवमेंट, इससे ज़्यादा तो इंप्रूवमेंट आप दे सकते हो। अगर इससे अच्छे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे ग्रोथ दिख जाती है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे काफ़ी अच्छा मोमेंटम देखने को मिलता है, तो भी वो बैंक के लिए काफ़ी अच्छी बात होगी और इससे बैंक को बेनिफिट देखने को मिलेगा। आगे अगर आप बात करेंगे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखिएगा, दो साल से अगर आप देखेंगे तो ये सिनेरियो आपका देखने को मिल रहा है। कोशिश बहुत कर रहे हैं, पूरी तरीके से फोकस्ड हैं, लेकिन आपको पता है जो डूबी हुई साख होती है, क्रेडिबिलिटी होती है, उसको वापस पाने में, रीगेन करने में बहुत टाइम लगता है। आगे अगर आप बात करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं, मैं क्यों कह रहा हूँ कि देखिएगा येस बैंक को पिछले क्वार्टर से अच्छे रिजल्ट लाने पड़ेंगे, क्योंकि इस बार मार्केट ने उसको वैल्यू दी थी। इस बार मार्केट ने उसे देखिएगा 52 वीक लगाने के लिए देखिएगा पूरी तरीके से बाइंग मोड में लाया था। तो वो चीज़ देखते हुए अगर आप देखेंगे तो मार्केट के एक्सपेक्टेशन येस बैंक से ज़्यादा हैं, और अगर एक्सपेक्टेशन से अच्छे रिजल्ट ले आते हैं, क्योंकि इस साल इन्होंने छः महीने में इतने बढ़िया रिटर्न बना के दिए हैं, तो आपको फिर से 20-21 का लेवल देखने को मिलेगा। और रिजल्ट अगर अच्छे नहीं आते हैं तो आपको पता है वही कंसोलिडेशन और लिटिल लिटिल स्लाइड ब्लेड देखिएगा देखने को मिलती रहेगी। तो येस बैंक के रिजल्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं जो इम्पैक्ट करेंगे मंडे को, तो कल फोकस करिएगा। हो सकेगा मैं एक फर्दर वीडियो बनाऊंगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.